हेलो दोस्तो मैं आज आपको दिखाऊंगी कि मेरे पास यह पानी की बोतल है वेसलीटर वाली तो इन बोतल से आज हम बनाएंगे प्लांटा यह देखिए इसे आरी से काट से प्रैंट्स फिर कैच्छी से हम काट सकते हैं इससे यह देखिए कि इस अब हो गया है कटिंग देखिए और एक यह अब इनके बाहर से लिए पर लगे वे हैं तो यह दो कर्सक्राइब मैं परती हमने के बादेस तो दो इसमय दो यह दो करेंिए थारों कर दो पानात्य然后 की दो आंके आरी सब्सक्राइब Joker को शुक्रून करना दो आए थीcaster की में हम सीलिए विए दो तरह से हम इसमें निसान लगा लेंगे थोड़ी थोड़ी दूर पर एक डेड़ इंच पर इस तरह से देखे मैंने आप निसान लगा लिया है निसान लगाने के बाद फिर हम करेंगे करके इसको कटिंग है कर लेना हैask purchased just English कुछ उसको पुरा इसЭтоह से हॉप two गट लेंगे और इस तरह से काटें के बाद और वृ किश्क हमें जो है इस तरह से काट है इस तरह पती की तरह पत्ति को काटने के बाद और इसको में पीछे की सायड में मोड लेंगे यह खास से बनाने में खोड़ी दिक्कत आती है तो इसको ऐसे हमें पीछे की तरफ मोड़ना है इस तरह से दिखा रहे हैं यह तो हम सारी पत्तियों को दğताहिव से पीछे की तरफ मोर्ड लेंगे यहां प्लांटर बनके तक तयार हो जाए का इसके उपर फिर अटार में पर तक करूँगे कलर टो मैं आपको गैया बनके को है ख्या है ह। तो मैं यह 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 मेरा बनके त्यार गया है अब मैं इनके उपर करूँगी कलर, पहले कलर करूँगी, उसके बाद मैं फिर इनको प्लांटर बनाऊँगी, इसके लिए यह मेरे पास पाइप रखे हुए है, तो इस तरह से यह पाइप लगाऊँगी, अब मैं इसको पाइप लगाने के बाद, पहले तो कलर करूँगी, क जोग जाएगा? एख़ती तमाद और मिलेक टे, समय करीबे हैं, जाएगा? थाओ एब टेषरें, 11-10 फॉते टेऊचे शे टेट, समय काट राएं और में दो कंड़े तो मैं यह देखे मेरे पास यह प्लांटर है यह मैंने आपको दिखाए कि यह मेरे बहुत तल थी जब पान की वह मैंने का कटिंग गिया था तो इसके बाद मैं इसको यहां पर अभी सिमेंट यह देखे इसमें इसमेंट और रेट का मिक्चर बना करके इसको मैं फिक्स हुई पहले करना है मुझा यह का तो यह रेट डेलिया मैंने प्रेंट और इसमें दाल लेंगे पुरा सा स्रेंग और इसको आपस में कर लेंगे निक्स तो इसको करेंगे मिक्स तो इसमें थोड़ा से डाल लेंगे पानी और दीरे दीरे से से इसका जह हम कर मत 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 आपस तो जर कोरो हो जन फॉर कोता है कि अ रचली को की अ बेड़ सेदे 53 तो Toby सब किस्ट बडि़ को बागा है कि अब अब जाए बिल्कुल और इसमें डाल देंगे यह बना हुआ इसमें डाल देंगे यह बना हुआ है कि मैंने इसके अंदर सिमेंट डाल दिया और यह रेत का जो पेस्ट बनाया था यह करके और इस तरह से मैंने इस पाइट को बीच में खड़ा कर दिया और एक ही कर दिया फ्रेंट्स तो दो प्लांटर में बना के त्यार करूंगी और मैं आपको दिखाऊंगी यह देखे तो इसमें सिमेंट और रेत दोनों मिक्स करके मैंने जो पेस्ट बनाया था वह दोनों के अंदर डाल दिया तो फ्रेंट्स इसे हम चेक करते हैं देखे अभी यह पूरी तरह से सूखा नहीं है क्योंकि मैंने पूरी रात इसको छोड़ दिया था लेकिन यह आज सूख जाएग आप इसमें अपने हिसाब से जो भी आपको पसांदो जितना भी टुकड़ा आपको लेना है तो फ्रेंट्स यह मेरे पास पाइप का एक टुकड़ा है यह देखिए तो मैं पहले इस टुकड़े को इसके अंदर डालती हूं यह देखे इस तरह से तो मैंने यह टुकड़ा आगया ऐसे देख रहे हैं तो यह ऐसे आ गया फ्रेंट्स और इसके बाद एक छोते वाला टुकड़ा मैंने काटा था इसको मैं डाल दूंगी यह देखिए इसके उपर से इस तरह और इसमें भी में जहें ना इसके बाद लगाओंगी इस वाले को तो फ्रेंट्स में यह टावर वाला अपना प्लांटर बना रही हो तो ये देखिए इस तरह से इसी तरह से फ्रेंट्स एक तो यह तैयार हो गया देखिए इसको मैं अभी कलर का दूसरा हाथ दूसरी बार एक बार और करूँगी इसको मैं पूरी तरह से फिटिंग कर दूँगी हाँ चिपका दूँगी इसको अभी तो मैंने आपको यह रख के दिखाया है तो यह इस तरह का बन गया और दूसरे वाले को यह देखिए फ्रेंट्स मैंने इस पर दूसरा कोट कर दिया है और यह पाइप भी मैंने इसके अंदर फिट कर दिया है इस तरह से मैंने इनके डिजाइन बना दिया है यह देखि जब करूंगी उस टाइम में आपको दिखाऊंगी और यह अभी सूखे नहीं है अभी गिले हैं इनके ओपर भी मैंने दूसरा कोट कर दिया है और शुकने के बाद मैं इन्हें साट करूँ और मैं आपको दिखाऊंगी फैंस यह प्लांटर जो बन गए हैं सुख गए हैं और इन में मुझे कटने हैं छेद क्योंकि इस में जो है ना सिमेंट होने के वज़े से लीचे को पाने नहीं निकलेगा तो यहां से करूंगी मैं मैं पैचकस को गरम करके लाई हूं गैस पर लेकिन या तक लाते-लाते भी ठंडा हो जाता है देखती हो हो जाएगा तो एक मैं देखें जा नहीं पार है पुरा गरम करके लाई थी में इसे और ठंडा हो गया एकनी देर में ही तो यह तो इसकी टाइट प्लास्टिक होती है यह मैंने छेद कर लिए फ्रैंड सीन में और अब मैं इनको यह पर लगाऊंगी सामने और आपको दिखाऊंगी यहां पिर जो तो पहले मैं इसको लगा दूँगी सेंदर अब इसके अंदर से इंदर से जाए है क्या गुसरा है कुछ नहीं है वासी लग रहा है अब दी यह दिल रहा है मिट्टी भर दूँगी ने इसमें फरिये शिक्स हो जाएगा तो यह बला लगा दिया और इसके बाद आई च्छोते वाला है तो यह दिकिए इसको लगाऊंगी अई स तर्हा से यह पर लगाए दिया और इसमें भरूंगी मिट्टी मिटी यहां पर भी मिटी और यहां पर भी मिटी और इसमें लगांगे में प्लांट ठीक है ऐसे ही में दूसरे वाला भी फैंस यहां पर लगाती हूं यह वाला यहां से प्लांटर हटा देती हूं घड़ा कि यह मुझे ही पर रखे वे बाद में कहीं और रखने होंगे तो कह एक हाथ से काम करने में थोड़ी दूकत आती है, यह देखे, इसको बीचो बीच रख दूँ इसकी तरह ही, जैसे वो रखा मैंने, और इसमें पहले लगाना है बड़े बला पाई, यह रखे, यह मैंने कल करके कलर तयार कर दिया था, डबल कोट, ताकि यह सूख जाए, अच् हो गया, यह हो गया, और उसके बाद यह दूसरे वाला, जैसे, तो फ्रेंट्स अब इनके भीच इनमें भरनी है, मुझे मिट्टी, और मिट्टी भरके, तब मैं इनमें लगाओंगे प्लांट, फ्रेंट्स मेरे पास फूल वाले प्लांट्स पर्मानेंट ही है, जो मैं जन वाले लेके आई थी, यह देखे, मैं लेके आई थी, और पता नहीं नर्शरी वालों ने उस टाइम पर दिन पर सब बहुत सारे फूल खिल रहे थे, लेकिन अब किसी पर भी नहीं है, यह देखे, यह सी जन वाले प्लांट लाई थी है, बस इस पर यह हैं कुछ दो चा पर्मानेंट वाले हैं, अब मैं देखते हूं, इसके अंदर में कौन से प्लांट लगाऊंगी, यहां से निकाल के लगाने पड़ेंगे, क्योंकि मैं लगा करके फिर आपको दिखाती हूं कि यह कैसे लग रहे हैं, यह मैंने यह मिट्टी डाल ली और इसमें डालूंगी म प्लांट में खाद होगा तब यह अच्छे ग्रो करेंगे, यह देखें मैं इसमें यह वाला प्लांट में डाल दिया है, और मैं इसको अच्छे से मिक्स कर लूंगी एक जगे दोनों को, इसमें थोड़ी सी गिली मत्ती भी है, तो इसमें यह देखें, लेकनी सब मिक्स हो जाएगी अच्छे से, तो मैं यह वाले प्लांट में लगा दूंगी इसमें, कुछ तो फूल आएंगे तब तो जादे से अंदर लगेंगे, लेकिन बिना फूल के भी अच्छे लगते हैं, और उपर वाले टॉप पर मैं लगा दूंगी गुल्दाव दी, तो यह देखें सेस्ञारी यह लगते हुए, तो 2 गम्लों में से तो मैंने निकाल के ब्लांट में लगा दिए, यह देखें एक इसिस गंळे का और निकाल के इसके लिएडार यह बएक कितना सुंदर लगए हरा है, और जूसरे वाले उस वाले में दो लगाते हूं पहले हैं तो इन में सभ फूल खिलते ही हैं तो यह बहुत सुन्दर लगेंगे तो एक यह हो गया और एक इधर हो गया अभी जो मैंने कमले खाली किये थे वह अभी ही पर है इनको मैं सब को भी हटाऊंगी तो यह देखे फ्रेंट्स कैसा लग रहा है यह मेरा टावर प्लांटर तो इसे बनाने में मुझे दो तीन निन लग गए तो फ्रेंट्स आपको यह कैसा लगा कमेंट करके जरूर बताना और अगर मेरी मेहनत आपको अच्छी लगी हो तो मेरे चैनल को फ्रेंट्स सब्सक्राइब करना यह देखे आप भी बना सकते तो आपको मैं नए नए आइडिया देती रहूंगी फ्रेंट्स आप देखते रहिए मेरा चैनल ओके फ्रेंट्स बाई